नमस्कार, आप देख रहे हैं skynet TV India. पेश आज के मुख्य समाचार।
संसद के शीतकालीन सत्र के ग्यारहवें दिन दोनों सदनों से अठहत्तर सांसद सस्पेंड कर दिए गए। असल में संसद में सुरक्षा चूक के मसले पर लोकसभा में लगातार चौथे दिन हंगामा हुआ। लोकसभा स्पीकर ओम बिरला ने तैंतीस सांसदों को सस्पेंड कर दिया। इसमें नेता अधीर रंजन चौधरी समेत कांग्रेस के 11 सांसद, तृणमूल कांग्रेस के 9, डीएमके के 9 और चार अन्य दलों के सांसद शामिल हैं। इनमें तीस सांसदों को पूरे सत्र के लिए निलंबित किया गया है, जबकि तीन कांग्रेस सांसदों की सदस्यता बहाली पर फैसला प्रिविलेज कमेटी लेगी। इन पर स्पीकर के पोडियम पर चढ़ने का आरोप है। ज्ञानवापी मामले में एएसआई के एडिशनल डायरेक्टर ने वाराणसी के जिला जज को सीलबंद रिपोर्ट सौंप दी है। सूत्रों के मुताबिक रिपोर्ट 1000 से ज़्यादा पेज की है। एएसआई को ज्ञानवापी के सर्वे के दौरान खंडित मूर्तियाँ, घड़ा चिन्ह जैसे 250 अवशेष मिले थे। इन्हें डीएम की निगरानी में लॉकर में जमा कराया गया था। इन्हें भी कोर्ट में पेश किया गया। आतंकवादी दाऊद इब्राहिम कराची के एक अस्पताल में भर्ती है। मीडिया रिपोर्ट्स में दावा किया जा रहा है कि दाऊद को जहर दिया गया है और वो ज़िंदगी और मौत के बीच जूझ रहा है। इस बीच दाऊद इब्राहिम से जुड़े कुछ ट्वीट सोशल मीडिया पर वायरल हो रहे हैं। प्रधानमंत्री Narendra Modi दो दिन तक अपने संसदीय क्षेत्र वाराणसी में रहे। दौरे के दूसरे दिन सोमवार को पीएम ने स्वर्वेद महामंदिर का इनॉग्रेशन किया। इसके बाद पीएम ने वाराणसी नई दिल्ली वंदे भारत ट्रेन को हरी झंडी दिखाई। कार्यक्रम के दौरान स्वयं सहायता समूह की महिलाओं से बातचीत करते हुए प्रधानमंत्री Narendra Modi ने बेहतरीन भाषण देने के लिए चंदा देवी नाम की महिला की सराहना की। पीएम ने कहा कि तुम बहुत अच्छा भाषण देती हो और पूछा कि क्या कभी चुनाव लड़ने पर विचार नहीं किया। इस पर महिला ने जवाब देते हुए कहा कि हम चुनावों के बारे में नहीं सोच रहे हैं, हम लोग आपसे ही सब कुछ सीखते हैं, आपके सामने खड़े होकर भाषण देने में ही हम गर्व महसूस कर रहे हैं। PM Modi ने कहा कि चुनाव लड़ना हो तो बताओ, मुझे आप जैसी गाँव की दो करोड़ महिलाओं को लखपति दीदी बनाना है। एनआईए ने आज सुबह चार राज्यों की 19 लोकेशन पर छापेमारी की। ये रेड आईएसआईएस नेटवर्क केस के तहत की गई। इन 19 लोकेशनों में कर्नाटक की 11, झारखंड की 4, महाराष्ट्र की 3 और दिल्ली की एक लोकेशन शामिल है। इस दौरान प्रतिबंधित आईएसआईएस के आठ एजेंट्स को गिरफ्तार किया गया है। ये एजेंट आतंकवाद को बढ़ावा देने वाली एक्टिविटीज और आतंकवाद को बढ़ावा देने में शामिल हैं। मध्य प्रदेश में डॉक्टर मोहन यादव कैबिनेट में कौन कौन से चेहरे होंगे, इस पर अब तक सहमति नहीं बन पाई है। क्षेत्रीय और जातिगत समीकरण के साथ ही सीनियर विधायकों को लेकर पेंच फंस गया है। मंत्रिमंडल में शामिल होने वाले नामों को लेकर दिल्ली में मंगलवार को एक बार फिर बैठक होगी। मंगलवार को पूर्व CM Shivraj Singh चौहान दिल्ली जा रहे हैं, जहाँ उनकी पार्टी अध्यक्ष जेपी नड्डा से चर्चा होगी।
मध्य प्रदेश में सोलहवीं विधानसभा का विशेष सत्र सोमवार से शुरू हो गया। चार दिन तक चलने वाले इस सत्र के पहले दिन प्रोटेम स्पीकर गोपाल भार्गव ने 207 विधायकों को पद और गोपनीयता की शपथ दिलाई। अब तक कुल 208 विधायकों की शपथ हो चुकी है। 12 विधायकों ने संस्कृत, एक ने उर्दू और एक ने अंग्रेजी में शपथ ली। 22 विधायकों की शपथ होना बाकी है। इसके साथ ही सदन की कार्यवाही मंगलवार सुबह तक स्थगित कर दी गई। इटली की प्रधानमंत्री जॉर्जिया मेलोनी ने कहा कि यूरोप में इस्लाम धर्म के लिए कोई जगह नहीं है। इस्लाम और यूरोप का कल्चर एक दूसरे के अनुकूल नहीं है। हमारी सभ्यता उनसे काफ़ी अलग है। इटालियन भाषा में दी गई स्पीच में मेलोनी ने यह भी कहा कि वो इटली में कभी शरिया कानून लागू नहीं होने देंगी। उत्तर भारत से आ रही सर्द हवाओं के कारण मध्य प्रदेश में ठिठुरन बढ़ गई है। सोमवार सुबह कड़ाके की ठंड रही। प्रदेश में सबसे सर्द रात पचमढ़ी की रही। रविवार रात पारा छह दशमलव चार डिग्री पर पहुंच गया। यह इस सीजन में सबसे कम है। वहीं इंदौर और उज्जैन में भी इस सीजन की सबसे सर्द रात रही। इंदौर में रात का तापमान पहली बार बारह दशमलव छह डिग्री, उज्जैन में दस डिग्री रिकॉर्ड हुआ। कल दिन भर की प्रमुख खबरों के साथ फिर मिलते हैं, तब तक के लिए शुभ रात्रि।